हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे how do you calculate aggregate sand cement in M twenty. M twenty grade का जो हम लोग concrete रेडी करते हैं तो उसमें Cement, Sand और Aggregate का क्या क्वांटिटी होता है। तो इसमें हम लोग एक concrete का जो होता है अमाउंट हम लोग फिक्स करेंगे, कितना अमाउंट हम लोग concrete बनाने वाले हैं। उसके बाद हम लोग M20 grade use करके कितना हमारा उसमें Sand आएगा, Cement आएगा, Aggregate आएगा, उसको हम लोग बाय पार्ट निकालेंगे। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट देखें, जिससे कि हमें इस वीडियो में जो भी हम लोग डिस्कस करेंगे उसका पूरा नॉलेज आपको मिले। एक एक बात को हम लोग बारीकी से देखेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग M20 जो हमारा ग्रेड है, M20 grade जो है, ग्रेड ऑफ concrete जो हमारा है वो हमारा क्या है, M20 है। तो इसका ग्रेड हमें याद रखना पड़ेगा, वन टू डेढ़ टू थ्री होता है, जिसमें हमारा क्या वन पार्ट जो है हमारा क्या है यहाँ पे Cement है, वन पॉइंट फाइव पार्ट जो हमारा क्या है वहां पे Sand है, और हमारा थ्री पार्ट जो है क्या है Aggregate है। इस बातों को सबसे पहले हमें M20 grade में क्या रेशियो होता है उसको याद रखना पड़ेगा। दूसरा बात, हमें concrete लेना है, कितना लेना है, तो हम लोग वेट में लेते हैं वन मीटर क्यूब का हम लोग निकाल देते हैं, क्योंकि जनरली जो हमें इंटरव्यू में या किसी के द्वारा पूछा जाता है वो एक मीटर क्यूब का रेट पूछा जाता है, या तो Cement, Sand और Aggregate का क्वांटिटी पूछा जाता है। तो हम दोनों चीजों को देखेंगे। फर्स्ट पार्ट में हम लोग क्वांटिटी फाइंड करेंगे, उसके बाद हम लोग सेकंड पार्ट में उसका रेट भी निकाल लेंगे कि वन मीटर क्यूब में हमारा कितना रेट लगने वाला है क्वांटिटी का। तो सब आज हम लोग फर्स्ट पार्ट देख रहे हैं जिसमें हम लोग क्वांटिटी फाइंड करेंगे। तो वेट वॉल्यूम जो हम लोग concrete का लेंगे वेट वॉल्यूम ऑफ concrete जो हम लोग वन मीटर क्यूब लेके चलते हैं, वन मीटर क्यूब का हम लोग निकाल लेते हैं। वेट वॉल्यूम हम लोग वन मीटर क्यूब लिए हैं, तो जब हम लोग ड्राई वॉल्यूम निकालेंगे तो वेट वॉल्यूम से ड्राई वॉल्यूम में हमारा क्या होता है, 54 से 57% के बीच हमारा इंक्रीज कर जाता है। तो हम लोग ड्राई वॉल्यूम लिख लेते हैं, ड्राई वॉल्यूम इक्वल टू हम लोग 54% से इसको इंक्रीज करा कर देते हैं वेट वॉल्यूम को इंटू वन मीटर क्यूब। तो टोटल हमारा ड्राई वॉल्यूम हमको कितना चाहिए, 1.54 मीटर क्यूब ड्राई वॉल्यूम हमारे को चाहिए। तो अब चलिए हम लोग पहले Cement का क्वांटिटी निकालते हैं। हमें अब वॉल्यूम पता चल गया, ड्राई वॉल्यूम 1.54 हमें ड्राई वॉल्यूम चाहिए और हमें ग्रेड ऑफ concrete पता है, उसका रेशियो पता है। तो अब हम लोग Quantity of Cement पहले फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले Quantity of Cement फाइंड करेंगे। बिल्कुल मैं स्लोली स्लोली जा रहा हूं जिससे कि आप आपको समझने में आसानी हो। तो जब हम लोग Quantity of Cement फाइंड करेंगे तो हमारा टोटल प्रोपोर्शन क्या है, टोटल प्रोपोर्शन जो हमारा आया one plus one point five plus three, तो कितना हो गया, फाइव पॉइंट फाइव आ गया है। Cement का प्रोपोर्शन कितना है हमारा, वन है, और टोटल प्रोपोर्शन मेरा कितना है, five point five into volume, total volume हमारा ड्राई वॉल्यूम कितना है, वन पॉइंट फाइव फोर। एक सेकंड मैं कैलकुलेटर निकाल लेता हूं। चलिए मेरा बैग में कैलकुलेटर, एक सेकंड हो जाए, कैलकुलेटर आ गया, मैं कैलकुलेट कर लेता हूं। One divided by five point five into five point four, तो यहां से हमारा वैल्यू आ जाएगा मीटर क्यूब में, जो आएगा हमारा कितना, zero point two eight metre cube हमारा Quantity of Cement आ गया। तो यहां से Cement का हमें डेंसिटी अगर पता है, डेंसिटी ऑफ पता है, डेंसिटी ऑफ Cement कितना होता है, चौदह सौ चालीस केजी पर मीटर क्यूब। तो अगर हम लोग वॉल्यूम को डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वेट ऑफ Cement हमें आ जाएगा।
वेट ऑफ Cement यहाँ से हमारा आ जाएगा, वेट ऑफ Cement कितना आ जाएगा, zero point two eight into चौदह सौ चालीस इंटू चौदह सौ चालीस, चार सौ तीन के जी हमारा आ जाता है वेट ऑफ Cement. बोरी में लीजिएगा तो पचास से डिवाइड कर दीजिएगा तो आठ बोरी तीन के जी टोटल हमारा Cement लगने वाला है। ठीक है, अब हम लोग क्वांटिटी ऑफ Sand फाइंड कर लेते हैं। ये हमारा फर्स्ट पॉइंट, हम लोग Quantity of Cement हम लोग फाइंड कर चुके। अब हम लोग Quantity of Sand फाइंड कर लेते हैं, दूसरा पॉइंट Quantity of Sand हम लोग दूसरा पॉइंट निकाल लेते हैं। तो Quantity of Sand सिमिलरली निकालेंगे। प्रोपोर्शन ऑफ Sand कितना था, one point five, total proportion five point five into dry weight, dry volume sorry, जो वन पॉइंट फाइव फोर आया था, इसको करने के बाद sorry one point five divided by five point five into one point five four, तो यहाँ से हम लोग का मीटर क्यूब में आ जाएगा zero point four two, zero point four two metre cube. ये हमारा मीटर क्यूब, ये हमारा Sand का zero point four two metre cube में आ गया। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, वन मीटर क्यूब को अगर हम लोग सी एफ टी में चेंज करते हैं तो वो हम लोग पिछले वीडियो में हम लोग डिस्कस किए हुए थे किस तरह से हम लोग one metre cube equal to thirty five point three C F T कैसे आता है, उस चीज को हम लोग कई वीडियो में, पिछले वीडियो में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो डायरेक्ट उस चीज को हम लोग यहाँ लगाते हैं। जब हम लोग मीटर क्यूब को सी एफ टी में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, zero point four two into thirty five point three three five आ जाता है। ठीक है, इंटू करेंगे तो यहाँ से हमारा सी एफ टी में आंसर आ जाता है, इतना into thirty five point three three five कितना आ जाएगा, चौदह point eight four, fourteen point eight four आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा fourteen point eight four C F T इतना हमारा क्या होगा, Sand का क्वांटिटी जो हमारा होगा वो चौदह सेफ्टी पंद्रह सेफ्टी के अप्रॉक्स हमारा Sand लगने वाला है। हमारा तीसरा और लास्ट क्वांटिटी क्या है हमारा, वो Aggregate है। तो Aggregate का हम लोग अब क्वांटिटी निकालते हैं। दो क्वांटिटी हम लोग फाइंड कर लिए, Cement का और Sand का। अब हम लोग Aggregate का निकालते हैं।
थर्ड हमारा है quantity of aggregate. Quantity of हम लोग Aggregate निकालेंगे। तो क्वांटिटी ऑफ Aggregate के लिए हमें सिमिलरली क्या करना पड़ेगा, प्रोपोर्शन ऑफ Aggregate। क्या है प्रोपोर्शन ऑफ Aggregate? रेशियो में हम तीन का रेशियो हम लोग लेते हैं इसका, divided by total proportion 5.5 into dry volume 1.54। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, 3 डिवाइडेड बाय 5.5 इंटू 1.54, तो यहां से आ जाएगा eight four, zero point eight four metre cube आ गया हमारा क्वांटिटी ऑफ Aggregate। इसको हम लोग सेफ्टी में कन्वर्ट कर देंगे सिमिलरली, तो हमारा क्या हो जाएगा zero point eight four into thirty five point three three five into thirty three point three three five, sorry thirty five point है, thirty five point three three five. इसको हम लोग निकालेंगे twenty nine point six eight CFT, twenty nine point six eight C F T. तो हमारा कितना आ गया twenty nine point six eight C F T हमारा क्या लगना है, Aggregate लगना है। और Sand हमारा कितना आया था 14.84 Sand हमारा लगना है। और हमारा जो Cement आया था कितना 403 केजी। तो हम लोग तीनों material को हम लोग लिख लेते हैं। सबसे पहला हमारा क्या था, quantity of, quantity of Cement था, जो हमारा कितना आया 403 KG. Similarly quantity of, quantity of sand हम लोग निकाले कितना आया 14.84 CFT। और हमारा तीसरा क्वांटिटी ऑफ Aggregate कितना आया आपका 29.68 CFT। तो ये हमारा तीनों का क्वांटिटी आ गया 1 मीटर क्यूब अगर हम लोग को वेट वॉल्यूम ऑफ concrete चाहिए तो हमें ये और M20 grade का, इसको भी हम लोग को मेंशन करना जरूरी है कि M20 grade का अगर 1 मीटर क्यूब वेट वॉल्यूम हम लोग तैयार करते हैं तो उसमें हमारा Cement का क्वांटिटी जो लगेगा चार सौ के, चार सौ तीन के जी लगेगा, Sand जो लगेगा 14.84 सेफ्टी लगेगा और हमारा क्वांटिटी ऑफ Aggregate जो आएगा 29.68 सेफ्टी आएगा। तो आज हम लोगों ने दोस्तों तीनों का क्वांटिटी material का निकाला है। ये पार्ट फर्स्ट था। पार्ट सेकंड हम लोग डिस्कस करेंगे जिसमें हम लोग तीनों का रेट बैठाएंगे। इससे हमें 1 मीटर क्यूब में कितना रेट आएगा, खर्चा पड़ेगा, वो हमारा निकल के आ जाएगा। पार्ट टू में हम लोग 1 से 2 मिनट का वो वीडियो बनेगा, उसको हम लोग डिस्कस कर देंगे। इस वीडियो में दोस्तों यहीं तक। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नए हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।